आज मैं आपके साथ दूध जैसे सफ़ेद chawal ke aate ka chips की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये देखने में लग रहा है ना कि बिल्कुल aalo ke chips है, लेकिन ये प्योर चावल से बने हैं। और इसका प्लस पॉइंट ये है कि आप इसे बनाकर पंखे के नीचे भी सुखा सकते हो, धूप की कोई आवश्यकता ही नहीं है। और इस चिप्स को मैंने कल बनाया और आज मैं इसे तल रही हूँ। आप देख सकते हो ये डालते ही तेल में डबल हो जा रहे हैं, कितने बड़े-बड़े फूले फूले, और ये देख सकते हो कितने सफ़ेद चिप्स बने हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस चिप्स को आप मतलब जिसने कभी भी कुछ पापड़ वगैरह कुछ भी नहीं बनाया ना, वो भी बना लेगा। बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पर देखिए कितना सॉफ्ट है, मुंह में डालते ही मुंह में घुल जाए। तो यहाँ पर इसे बनाने के लिए मैंने रख दी है कढ़ाई। अभी इसमें हम ऐड करेंगे दो कप पानी। तो पानी को गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पर हमें ले लेना है पंद्रह गोल मिर्च, इसे हम कूट लेंगे। गोल मिर्च का पाउडर यूज़ नहीं करेंगे, हम इसे कूट कर यूज करेंगे। तो पहले गोल मिर्च को कूट लेना है। और यहाँ पर मैंने कप सेट किया है पानी और चावल के आटे को नापने के लिए। आप कटोरी भी सेट कर सकते हो, कोई भी मेज़रमेंट के लिए एक बर्तन आप सेट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने दो लाल मिर्च ली है, ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है, आप कम तीखा खाते होगे तो एक ही लेना। तो यहाँ पर इसे भी हमें अच्छी तरह से कूट लेना है। तो ये रेडी हो चुका है, तो इसे साइड में कर देते हैं। तो अभी हम चलते हैं अपने पानी की तरफ। तो पानी भी हल्का हल्का गर्म हो गया है। इसमें हम ऐड करेंगे हाफ चम्मच नमक, साथ में ऐड करेंगे कोई सा भी कुकिंग ऑयल जो आप खाते हो। तो यहाँ पर मैं सरसों का तेल यूज कर रही हूँ एक चम्मच। बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना, सिर्फ एक चम्मच ही ऑयल काफ़ी है। साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे पापड़ खार। यहाँ पर मैंने देखिए पापड़ खार ऑनलाइन मंगवाया था, जल्दी मिलता नहीं है। यहाँ पर इसे एक चौथाई चम्मच ऐड करना है। तो मतलब पापड़ का सीज़न आ गया है तो आप भी ज़रूर ऑनलाइन शॉपिंग कर लीजिएगा पापड़ खार की। अगर आपके पास पापड़ खार नहीं है तो इसकी जगह पर आप मीठा सोडा दो चुटकी ऐड कर देना। तो यहाँ पर कूटे हुए मसाले मैंने ऐड कर दिए हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ देंगे। तो अब देखिए पानी बहुत अच्छी तरह से उबल रहा है, तो फ्लेम को बिल्कुल ही लो कर देना है और ऐड कर देना है एक कप चावल का आटा। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे, बहुत अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है, कहीं भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, हर तरफ से ये पक जाना चाहिए। गर्म पानी में मतलब इसे डाला है तो ये हर तरफ से मिक्स हो जाए, जैसे जैसे मिक्स होगा वैसे वैसे ये पक भी जाएगा। तो लो फ्लेम पर देखिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे हम ढक कर छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए, जिससे कि ये अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए।
तो यहाँ पर मैंने कुछ बड़े साइज़ की प्लेट ले ली है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, दो बूंद, तीन बूंद जितना हो जाए मतलब इसे अच्छी तरह से ऑयल को हमें लगा देना है। ऑयल लगाने से क्या होगा कि टेंशन नहीं कि मतलब छूटेगा नहीं पापड़। अगर ऐसे भी आप रखोगे ना तो ये पापड़ छूट ही जाएगा, लेकिन रिस्क क्यों लेना थोड़ा थोड़ा सा ऑयल प्लेट में लगा लेंगे। यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं, लेकिन ये अभी बहुत ही गर्म है, हाथों में गर्म लग रहा है तो इसे हम क्या करेंगे, एक प्लास्टिक में निकाल लेंगे। तो आप एक बड़ी सी प्लास्टिक ले लेना। यहाँ पर इस प्लास्टिक को मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ कर कर ले लिया है। थोड़ी मोटी प्लास्टिक है तो बहुत अच्छी प्लास्टिक है, और जो हम पतली वाली थोड़ी लेते हैं ना उसमें बहुत ज़्यादा चिपकता है, इतना अच्छा उसका रिजल्ट नहीं आता। तो इसमें हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरह से हमें मसल लेना है। अगर आप नहीं मसलोगे ना तो क्या होगा कि आप जब इसे बेलोगे तो ये जगह जगह से फटने लगेगा। तो इसका स्मूथ सा मतलब इतना अच्छी तरह से हम मसलेंगे ना, बहुत अच्छा सा इसका डो बन जाएगा। आप जिस तरह से छुओगे उस तरह से मतलब इसे आपकी रोटी बना सकते हो। तो इसे अच्छी तरह से मसल लेना है, फिर इसका हम रोल बना लेंगे। तो आप देख सकते हो इसे चारों तरफ से इकट्ठा करते हुए हमें मसल लेना है। अभी गर्म है, गरम गरम में ही ऐसा करना है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करने होने देना इसे। तो इसे मैं लंबा कर कर थोड़ा रोल कर ले रही हूँ, जिससे कि हम इसके पीसेस कट कर सकें। तो यहाँ पर मैं इसके छोटे-छोटे पीसेस निकाल ले रही हूँ। आप जितना बड़ा बेलना चाहो, बड़ा छोटा, वैसे अपने मन मर्जी के हिसाब से इसके पीसेस निकाल सकते हो। तो इसे हमें बेलना है, बेलकर ही हम इसमें से छोटे-छोटे पापड़ कट करेंगे। तो यहाँ पर इन सारी लोई को मैं हटा देती हूँ, निकाल देती हूँ प्लेट में। तो यहाँ पर मेरे सिक्स पीस बने थे। तो इससे क्या करना है, एक एक लोई को अब लेना है हमें, इसे भी अच्छी तरह से मसलना है। मतलब सारा मसलने में थोड़ा उतना अच्छी तरह से हम नहीं मसल पाते, तो एक एक लोई को पहले थोड़ा सा मसल लेंगे, फिर हाथों से हल्का फैला कर हम इसे बेल लेंगे। तो प्लास्टिक का ज़रूर यूज कीजिएगा, बिना प्लास्टिक का अगर आप बेलोगे तो बेलन में भी चिपकने, अगर बेलन में आप ऑयल लगा दोगे तो नहीं चिपकेगा, लेकिन प्लास्टिक ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर मैंने प्लास्टिक में अभी थोड़ा भी ऑयल नहीं लगाया है। इस बैच को मैं ऐसे ही बना ले रही हूँ। जब मुझे लगेगा कि चिपकने लगा तब मैं प्लास्टिक में ऑयल लगा लूँगी और हाथों में भी हल्का हल्का ऑयल लगा लूँगी कि हाथों में भी न चिपके। तो यहाँ पर देखिए कितना शानदार ये निकल गया है, बिल्कुल बिना ऑयल के ये बहुत ही शानदार बिलकर तैयार हुआ है। और मैंने यहाँ पर एक कांटा चम्मच ले लिया है, जिससे हम इसका एकदम लुक aalo ke papad के जैसा दे पाएँ। देखने में भी बहुत शानदार लगेगा, जिसे आप दोगे ना वो पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने किस चीज़ के पापड़ बनाए हैं। खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी आसानी से निकल जा रहा है। तो आप कोई भी ग्लास ले सकते हो छोटे साइज़ का, या फिर कुकीज़ कटर हो तो आप ले लेना। मेरे पास तो ये बोतल का ढक्कन ही है तो मैं इसी से इसे कट कर ले रही हूँ। छोटे छोटे बिल्कुल आलू के पापड़ के जैसे ये पापड़ बन जाते हैं। तो देखिए इसमें अंदर आ जा रहा है तो इसे हम निकाल लेंगे, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और जो नीचे प्लास्टिक में है उसे भी हम बहुत आसानी से हाथों से निकाल कर फैला सकते हैं। तो हमें इसे कट कर लेना है, कट कर कर थाली में निकाल लेना है। तो यहाँ पर जब हम दूसरी बार इसे कट करेंगे ना तो ढक्कन को हमें साफ कर लेना है। ग्लास या ढक्कन जो आप ले रहे हो, नहीं तो ये फिर से चिपकने लगेगा। तो यहाँ पर इतने सारे पापड़ मैंने बना लिए हैं, आप देख सकते हो दो थाली रेडी हो चुकी है। तो सारा हम रेडी कर लेते हैं। तो सारे पापड़ को मैंने धूप में रख दिया है। अभी डेढ़ बज चुके हैं और मेरी छत पर सिर्फ तीन बजे तक ही धूप रहता है, मतलब डेढ़ घंटे का धूप मैं इसे दिखला सकती हूँ। मैंने थोड़ा सा गेहूँ फैलाए रखा है, धनिया पसार कर रखा है मसाले के लिए। तो चलिए यहाँ पर देखिए अगले दिन मेरा पापड़ मैं सुबह सुबह आपको दिखला रही हूँ। मैंने दो डेढ़ घंटे दो घंटे जो धूप लगा ना उसके बाद मैंने इसे उलट कर छोड़ दिया था। वैसे ही रात को सिर्फ हवे के चलते से ये सूख चुका है, मतलब बाहर छत पर ही मैंने इसे छोड़ दिया था, जो हवा लगा उसी से एक सूख चुका है। इसे अगले दिन ही मैं इसे तल रही हूँ। आप देखो कितना अच्छा ये बड़ा बड़ा तलकर रेडी हो जा रहा है। और आपको इसे तलते वक्त ना ऑयल को एकदम धुआंधार गर्म करना होता है। ठंडे ऑयल में डालोगे तो उतना नहीं ये उठेगा, उतना मज़ेदार नहीं बनेगा। गरम गरम ऑयल में डालते ही ये फूल जाता है। अब देखिए कितना बड़ा बड़ा एक पापड़ बनकर रेडी हो रहा है। तो इसी तरह से मैं सारे पापड़ को, मतलब सारे नहीं, जितना खाना है उतना तल लूँगी। तो बहुत कम टाइम में बहुत झटपट से आप इस पापड़ को बना सकते हो। तो यहाँ पर देखिए कितना मज़ेदार हमारा पापड़ बनकर रेडी हुआ है। आप देखो कितना सॉफ्ट। तो अगर आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। मैं ऐसे।